ए वक्त रुक जा, ठहर जा, थम जा, बस मेरा हो जा और ले चल मुझे थोड़ा सा रिवाइंड करके पीछे उस जमाने में जब एप्पल ऐसे आइकॉनिक प्रोडक्ट्स को बेचा करता था। Guys this is a thing of past right now in my hands. ये है Apple iPod 7 generation. Unfortunately ये अभी discontinue हो चुका है। प्रोबेबली मेरे हाथ में जो पीस आप देख रहे हैं ये कुछ आखिरी आईपॉड्स में से एक है जो अभी भी अपनी ब्रांड न्यू कंडीशन में है। आज आप इस वीडियो को आगे देखते रहिए, मैं आपके साथ इसी के अनबॉक्सिंग शेयर करूंगा, थोड़ी अपनी पुरानी यादों को ताजा करते हुए, और पता लगाएंगे कि आखिर कैसा था ये एप्पल का iPod 7th generation. एक अलग फील है यार इसके साथ में, बहुत ज्यादा मजा आने वाला है। अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक या शेयर नहीं किया है तो कर डालिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। शुरुआत करते हैं इसी iPod के साथ में। Namaskaar Dosto, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं Technical Guruji. चलिए शुरू करते हैं। मुझे लगा वक्त रुक जाएगा, थम जाएगा, ठहर जाएगा, लेकिन वक्त भाई रुका नहीं है किसी के लिए और ऐसे में बहुत ज्यादा ही फास्ट फॉरवर्ड हो गया। मैं भी इसी के नशे में खो गया। और यहाँ पे दोस्तों ये जो iPod निकल के आया है, अभी यार देखो क्या प्रोडक्ट है ना। मतलब अगर आप याद करके देखो कि एप्पल एक टाइम था जब बॉक्स में ईयरपॉड्स भी दिया करता था, चार्जिंग केबल भी खैर हुआ करती थी, और बॉक्स काफी ऐसा थोड़ा सा ना अलग टाइप का हुआ करता था। अब खैर दिन बदल गए हैं, समय बदल गया है, हालात जज्बात सब बदल गए हैं, लेकिन यहां पर दोस्तों इसके साथ जो हमारे इमोशंस जुड़े हैं, एप्पल iPod, मतलब ये है आखिरी iPod जो एप्पल ने इंट्रोड्यूस किया था 28 मई 2019 को। और इसका बेचारे का हैप्पी बर्थडे तो हुआ, लेकिन ज्यादा लंबी उम्र हो नहीं पाई, because 10 मई 2022 को एप्पल ने अनाउंस किया कि वो इस एयरपॉड 7th जेन को डिसकंटिन्यू करने वाला है। अब दोस्तों ये मार्केट में आप ले नहीं सकते हैं। मेरे पास में जो ये पीस है जिसका मैंने आपको बताया कि ये मतलब I think last के कुछ पीसेस में से एक की हमने इसकी अनबॉक्सिंग कर दी है। हमारे पास में इसका बहुत ही स्पेशल सा ये प्रोडक्ट रेड कलर है। एक बार ध्यान से देखो इसको यार, उसके बाद में इसके बारे में बात करेंगे।
तो गाइस मतलब लुकिंग एट दिस, देखो एक तो मतलब ना यूनिबॉडी एल्यूमिनियम वाला डिजाइन, काफी ऐसा कोल्ड टू टच, अगर आप इसको सुबह सुबह ऐसे पकड़ ले तो काफी ठंडा लगता है, एकदम ऐसा काफी स्लीक, केवल 6.1 mm की इसकी थिकनेस है, जो कि यार बहुत ज्यादा पतला है, मतलब आपको अनरियल हाथ में फील होता है। जो वेट है इनफैक्ट वो सिर्फ 88 ग्राम्स का है इस डिवाइस का। बहुत ज्यादा यार एकदम ऐसा you know अलग ही लेवल की इंजीनियरिंग लगी है डेफिनेटली कि आपको इस फॉर्म फैक्टर के अंदर एप्पल ने क्या कुछ पैक करके दिया है। खैर अगर हम बात करते हैं फिजिकल ओवरव्यू की, तो यहाँ पे यार हमारे पास में ये राइट साइड जो है बिल्कुल क्लीन है, ऊपर जो है हमारे पास में इसका जो है वो स्लीप वेक आपको की मिल जाती है। यहाँ पे हमारे पास में वॉल्यूम अप एंड डाउन के बटन हैं और नीचे ये देख रहे हो आप, एप्पल ने मतलब एक टाइम पे हमको दिए हैं भैया ये सब चीजें, जहाँ पे ये है 3.5 mm वाला हेडफोन जैक। एक और मजे की बात कि ये जो इतना स्लीक फॉर्म फैक्टर आपको मिल रहा है, पता है इससे स्लीक हो नहीं सकता था शायद, क्योंकि यहाँ पे नीचे जो हमारे पास में ये दिख रहा है ना हमको हेडफोन जैक, ये इतना ज्यादा मतलब आपको दिख रहा है बॉडी के मतलब ऑलमोस्ट पूरा कवर करके बैठा है जगह, मतलब इससे अगर पतला होता तो शायद ये प्रोडक्ट मतलब बन ही नहीं पाता यार, मतलब you know literally hats off to this level of engineering. साथ में खैर हमारे पास में लाइटनिंग पोर्ट है, स्पीकर ग्रिल है, पीछे हमारे पास में यहाँ पे दोस्तों अगेन एकदम ऐसा यूनिबॉडी एल्यूमिनियम डिजाइन है, जहाँ पे iPod की ब्रांडिंग है एप्पल लोगो के साथ में। कोने में जो आपको दिख रहा है ये ब्लैक कलर का कटआउट, ये है दोस्तों एंटीनाज के लिए, वाईफाई वगैरह के लिए, बिकॉज ये कंप्लीट मेटल बॉडी है तो यहाँ पे आपको ऐसा जगह छोड़नी पड़ती है। साथ में फिर हमारे पास में 8 मेगापिक्सल्स का Rear Camera है, माइक्रोफोन और एलईडी फ्लैश के साथ में, और सामने ये है एप्पल का एक रेटिना डिस्प्ले जो कि दोस्तों आता है 4 इंच के स्क्रीन साइज के साथ में, और यहाँ पे ये आता है 326 पीपीआई वाले रेटिना डिस्प्ले के साथ में 4 इंचेस के स्क्रीन साइज में। 1.2 मेगापिक्सल्स का यहाँ पे एक सेल्फी Camera है फेस टाइम वगैरह के लिए, और फिर है ये एप्पल का होम बटन, मतलब आप कहीं पे भी हो कुछ भी कर रहे हो ये दबाओ सीधा होम पे आ जाओगे। गाइस आप इसके ना मतलब छोटे से साइज को देख के कंफ्यूज मत होना, बिकॉज यहाँ पे इसके अंदर जो चिप लगी है वो है Apple A10 Fusion, और ये सेम चिप एप्पल आईफोन 7 के अंदर भी आती है। मतलब इसमें आप जो गेम्स वगैरह खेलोगे ना बिना किसी प्रॉब्लम के बड़े आराम से खेल सकते हो। आज की डेट में भी आप इसमें बड़े आराम से कॉल ऑफ ड्यूटी, एसफॉल्ट वगैरह, मतलब दोस्तों अगर आप खेलें पबजी वगैरह तो वो सब गेम्स बड़े आराम से प्ले कर सकते हैं। ऑल्दो स्क्रीन थोड़ा छोटा लगता है तो थोड़ा खेलने में आपको ना ऐसे आपके अंगूठे थोड़े ज्यादा मोटे हुए तो स्क्रीन लग जाएगा, बट स्टिल मजा आपको पूरा मिलेगा। और यहाँ पे दोस्तों फिर इसी के साथ में हमारे पास स्टोरेज ऑप्शंस जो है वो थे 32, 128 और 256 जीबी के। iPod तो देखो भैया iPod है, बेसिकली आप ये समझ लो कि ये एक आईफोन है। वैसे गाइस अगर आप कंफ्यूज्ड हो ये इसका लेआउट देख के कि यार ये iPod क्या है, मतलब ये तो आईफोन ही हो गया ना, तो गाइस आपको बता दूं कि यहाँ पे ये एक तरीके से आईफोन ही है, बस इसमें आप सिम नहीं लगा सकते हो तो आप कुछ कॉल्स वगैरह नहीं कर पाओगे। ऑल्दो फेस टाइम कॉल्स का पूरा सपोर्ट मिलता है, बट इसके अलावा आप जो आपको ऐप्स इंस्टॉल करनी है, गेम्स डालने हैं, प्रॉपर ऐप स्टोर आपके सामने है, तो जस्ट ये एक आईफोन आप समझो, बस बिना सिम कार्ड के। यार बस एक चीज को देख के दिल थोड़ा सा दुखता है कि यहां पे हमारे पास में है एप्पल iOS 15.6, लेटेस्ट iOS 16 के इसके हमको अपडेट नहीं मिला है। मतलब एप्पल का ये आई थिंक इकलौता ऐसा पोर्टेबल डिवाइस होगा जहां पे जो सॉफ्टवेयर सपोर्ट मिला वो सिर्फ तीन साल तक ही मिला, और लंबा मिलता अगर 16 आता तो मतलब सोचो मजा ही आ जाता यार। बट देन अगेन यार क्या कमाल का लेजेंडरी आइकॉनिक डिवाइस था ये एप्पल का iPod touch 7th generation वाला, जहां पे आई मीन ये आपको दिख रहा है जो सामने दोस्तों इसके जो एजेस है चमकदार, ये एप्पल ने इंट्रोड्यूस किए थे अपने आईफोन 5 सीरीज में। और ये जो शेम्फर्ड एजेस हैं मतलब इतने रिच लगते हैं ना, प्रोडक्ट को एक अलग लेवल का कूल बनाते हैं, जो सभी बातें हमको इस iPod में देखने को मिल रही है। और अपने पास तो क्या स्पेशल फिर इसका प्रोडक्ट रेड कलर है जो कि डेफिनेटली और ज्यादा प्रीमियम। वैसे इसके अंदर अलग अलग कलर्स वगैरह भी अवेलेबल थे। और ये दिखाता है कि हमने कहां से चीजें शुरू करी, अभी हम कहां पे आके रुके हैं। आई एम नॉट श्योर कि यार फ्यूचर में हमको जो है वो ऐसे प्रोडक्ट्स दोबारा देखने को मिलेंगे, बिकॉज एक टाइम था जब हमारे पास में बहुत सारे कूल प्रोडक्ट्स हुआ करते थे, बट अब सबकी जो जगह है वो हमारे इस स्मार्टफोन ने ले ली है। You know, आपके कैमरास, आपके म्यूजिक प्लेयर्स, आपके और बहुत सारे प्रोडक्ट सभी के सभी जो हैं वो अभी विलुप्त, गायब, एक्सटिंक्ट होते जा रहे हैं, क्योंकि हमारा मोबाइल फोन बहुत ज्यादा पावरफुल हो गया। लेकिन स्टिल फॉर किड्स ये एक इंटरेस्टिंग ऑप्शन हुआ करता था एक टाइम पे, जहां पे पापा मम्मी ने दे दिया कि भैया सिम नहीं मिलेगी लेकिन पूरा का पूरा आईफोन का मजा मिलेगा। और प्राइस जो है आई थिंक दो सौ डॉलर्स की स्टार्टिंग प्राइस थी बत्तीस जीबी वाले के लिए, और फिर था शायद चार सौ डॉलर्स का टॉप लाइन वाला वेरिएंट। ये था Apple iPod. आपको कैसा लगा? मेरा तो यार दिल दुखता है कि मतलब ये इसको देख के मजा आ रहा है ना यार, मतलब आप सोच रहे हो 88 ग्राम्स दिस स्लीक, इसका एक अलग ही मजा है। आपके मन की बातें क्या हैं, क्या आपकी फीलिंग्स हैं, नीचे कमेंट करते हुए जरूर बताना। और वीडियो को अगर आपने अभी तक लाइक और शेयर नहीं किया तो वो भी कर डालिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ में। मैं आपसे मिलता हूं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।